कई लोग करते हैं गुरुजी क्या आप दूद चड़ाना जरूरी है संकर पर कई लोग करते हैं गुरुजी क्या दई चड़ाना जरूरी है संकर पर शह चड़ाना जरूरी है घर चड़ाना जरूरी है शकर चड़ाना जरूरी है शिव महापुरान की कथा कहती है पाथ चीजे शंकर भगवान पर चड़ती है दूद अर्थात घर में लच्छमी की ब्रधी करता है इसलिए चड़ाया है दही शंकर भगवान पर इसलिए चड़ाते हैं क्योंकि यह परिवार को जोड़ता है जिसके परिवार में कलेश जादा होता है जिसके परिवार का परिवार में आपस में तकरार जादा होता है उसको दही जोड़ता है शाहद घर में चिर्चिड प्रवत्वी को समाप्त करता है घी रोग को समाप्त करता है शकर मिष्ठान घर में यदी लच्मी आकर जा रही हो तो मिश्ठान समर्पित किया जाता इसलिए पंचामर्तिस्नान का भाव शुमापुरान करते हैं पंचामर्तिस्नान का भगवान इसलिए पाचीजे शंकर को समर्पित हैं दोध, दही, गरत, शहद, शकर, अर्थात, मिश्ठान शकर से मूलता है या शुमापुरण में शकर नहीं लिखी है मिश्ठान अब लोग सकर पीस का रविशे करते हैं परन्तों मिश्ठान अर्थार गाय के दूद से निरमित कोई मिठाई और उस मिठाई से भगवान संकर का विशे अब लोग भले सकर रखने लगे संकर जी के अभी सेख में पर यहां सकर नहीं लिखा है यहां मिश्ठान हमारे यहां साहज भासा में करते थे उसको खांट अर्था मिठा शुमापुरान की कथा करती है दरपन इतना बड़ा ले लो बंदर वाला अगर दरपन वाली नहीं तो इतना बड़ा दरपन लो हनमान जी के मंदर में जाकर क्योंकि हनमान संकर का ही उतार है हनमान जी के मंदर में जाकर हनमान जी के उल्टे पाउं का थोड़ा सा सिंदू चरण का थोड़ा सा सिंदू एक कागज में लेकर आ जाई और हनमान जी के छोटे भाई हनमान जी छे भाई हैं उसमें गती मान हनमान जी के छोटे भाई गती मान का नाम लो और गती मान का नाम लेकर उस दरपन पर सिंदूर से त्रिशूल बना दो सिंदूर से त्रिशूल बनाकर उस दरपण को घर के बाहर दरपण का मुख बाहर की ओर मुख करकर दरपण को घर के बाहर या दरबाजे पर बिल्डिंग पर उपर जाली में फरंट में कहीं पर उसको लगा दें जा महाराद okay केवल शंकर का इस्तमर्ण करकर गतीमान का नाम लेकर हनमान के उल्टे पाउं का सिंदूर का क्रिशूल बनाकर जो दरपन को लगा देता है आपको एक महीने के अंदर अंतर मालूम पड़ जाएगा कि पिछले जो महीने निकले हैं उस महीने का अंदाजा लगाना कि घर में लोग कित्ते बिमार पड़ते थे और इस दरपन को लगाने के बाद बिमारी कम होई कि नहीं हो कम तो ठंडा कर देना क्या जा रहा है पर करके जरूर देखना विश्वास रख कर करोगे भगवान शिव का अनुमोधन करकर भगवान शंकर पर विश्वास रख कर करोगे तो बिमारी घेर नहीं से अकाल मृत्य वो मरे जो काम करे चंडाल का काल उसका क्या बिगाड़े जो भग को महा काद का शंकर की अराधना करने वाला शिव का इस्वन करने वाला शिव का निवेधन करने वाला शिव अर्चना में डूबने वाला शिव का अनुमोधन करने वाला कभी दुखे नहीं हो से तो शिव महा पुराण की कथा कती है शंकर को जितना जल प्रिय नहीं शंकर को जितना बेल प्रिय नहीं शंकर को जितना शमी प्रिय नहीं शंकर को जितना दूद दही प्रिय नहीं शंकर को अगर कुछ प्रिय है तो सत्य प्रिय है सत्यम शिवम सुन्दर इसलिए हमारे याँ शास्त्र कता है ब्रम्मा जी केत्की के फूल को लेकर आये उसने जूड़ बोला ब्रम्मा स्वयम जूड़ बोले तो सिर कटा कर्मनाषण नदी प्रकट हुई और शिव महापुराण की ओताकतिय ये शंकर को सत्यप्री है अगर जुड बोला है इसलिए शिव महा पुरानम का इसपश्टी करन किया जाए बंडन किया जाए तो पहले के समय में आदालत नहीं होती थी पहले के समय में कोई सभाई नहीं होती थी पहले के समय में कोई निननायक मंडल नहीं होता था पहले के समय में किवल एक निननाय हो आते थे क्योंकि लोगों ने शिव महापुरान सुन रखी थी शिव महापुरान में शिरिवेद व्यास जी बंदन करते हैं कि संकर के मंदिर में संकर के ओतले पर संकर के मंदिर के अंदर शिव की चोखट पर संकर के अनुमोधन में शिव महापुरान के अंतरकत संकर के अनु जली और केदे तुने ऐसा में आपके भी जीवन में अगर किसी को कश्ट है फिर निवेदन करूंगा मंदिर में अगर बत्ती भले मत लगाओ मंदिर में बीप भले मत जलाओ मंदिर में पेडा भले मत चड़ाओ अगर आपके महले में आपके पडोस में आपके परिवार में आपके नजदिये कमें, अगर कोई दुखी है, तश्ट में है, उसको यदि प्रेम उसकी बानी भी बोल ली है, एक रोटी भी प्रेम की खिला दी, किसी के चेहरे पर इसमाईल ला दी, तो मंदिर में दिया जलाने के बराबर है साथ, मंदिर में दीप जलाने के लिए, बेल पत्र, भगवान मता पारवती के अश्रू से है, रुद्राप्च भगवान शंकर के अश्रू से है, शमी पत्र, उमा और महिस्षर, भगवान शंकर के विग्रह के सुक से जो जल परगट हुआ है, उस जल से शमी की उत्पत्ती है महारा, दोनों के मिलने से, दोनों के मिल सब्सक्राइब, घर में एक मुखी रुद्राक्ष कर प्रविश कर जाए तो सुक का नुभाव करा देता है संपदा का नुभाव कराता है सरसुती का भाव प्रगट करता है बेभाव का भाव देता है एक मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम हीम नमा ओम हीम नमा ये लच्छिमी के लिए होत रही बहुत तकलीफा रही है तो दो मुखी रुद्राक्ष जो व्यक्ति धारण करता है उसका कारे सफल होता है दो मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम नमहा रोद दो मुखी रुद्राक्ष का शिव महापुराण में जो मंत्र दिया है ओम नमहा विदेश्वर सही था कि अ विद्या प्राप्ति के लिए होता है केसा भी अनपड़ से अनपड़ व्यक्ति हो जिसको विद्या में रुची ना हो पढ़ ही महीं पा रहा हो चितवर्ति ही ना लग रही हो मन ही ना लग रहा हो परसंट कम से कम होते जा रहे हो तीन मुखी रुद्राक्ष उस बच्चे के गले में लाल धागे में डाल दीजिए नहीं डाल सकते है तो बच्चे के कमरे में जहां वो पढ़ता है विद्ध्याद्यन करता है उसके कमरे में लगा दीजिए तीन मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम- करें शीवान आप मारे शिवान शुरी शीवान शुरी शिवान शुरी शुआ नमस अम्नुक दो